हेलो दोस्तों good morning कैसे हैं आप सब लोग तो दोस्तों ।चत के बारे में out कुछ बाती जान लेते हैं। और इसी season मेकी कीवš virtuous कााम करते है मौसम में हमें , हेपने प्लांट्स हैं ,उनकी hard pruning कर लेना के लिक ब्रूर सकाट्स , और ये देखें इसमें नए नए कुपल फूटना सुरू हो गए है दूसरा काम है जिन जिन प्लांट्स की रूट बाउंड हो चुकी हो तो उन्हें पूरा निकालके और हार्ड प्रूनिंग करनी है रूट्स की और जो है नए मिट्टी भरके और कमपोश्ट मिलाके इसे हमें फिर से लगाना है इसरी बात दूस्तों अगर हमारे प्लांट्स में ज्यादा रूट्स नहीं है तो हमें हलकी सी गुडाई करनी है अपने प्लांट्स में और हलकी सी गुड़ाई करके थोड़ी सी मिट्टी आप बहार निकाल दीजिए और जो है उसमें कमपोस्ट मिलाके सारी इसमें आप किनारे किनारे डाल दीजिए और फिर से वो मिट्टी इसके उपर डालके फिल कर दीजिए और प्लांट्स को पानी दे दीजिए और इस चौ गणा और अच्छी कलियों वाला हो जाता है अच्छी फ्लावरिंग देता है पांचवी बात दोस्तो यह है कि अगर इस मौसम में आप शीट्स लगा लें तो सबसे बेश्ट रहेगा क्योंकि यह सबसे बेश्ट मौसम है शीट्स लगाने का और पटिंग लगाने का तो आप अपने cuttings लगा लीजिए, जहां जहां जो जो sheets आपको flour के लगाने हैं या fruits के लगाने हैं या vegetables के लगाने हैं, तो आप लगा सकते हैं, मैंने भी खुब सारी अपनी cuttings लगा रखी है, और cuttings चल पड़ी है, यह देखे यह सब कटिंग से लगाई हुई हुए हुए प्लांट से मेरे और छटी बात दोस्तों जब हम अपना यह जो जो मैंने बताया वो काम पुरा होने पे फिर उसके हर 15 दिन पर हम लिक्वीट फर्टिलाइजर डालेंगे इसके अंदर और जो है यह देखे शेतूत है जिसे मालवेरी कहते हैं और इसमें देखे नए-नए कल्ले निकले हैं यह देखे नीचे से जो है नए-नए सूट्स निकल लाए हैं और दोस्तों सबसे में और इंपोर्टेंट बात पैस्टिसाइड जरूर आपको छिड़कना है इस मौसम में क्यूंकि इस मौसम में ही नए छोटे जो है किले लग जाते हैं तो उससे बचाने के लिए मैंने पैस्टिसाइड घर का बनाया है और गैनिक तो आप मेरी चैनल पे जाके जरूर देखिएगा और जो है जित्ता हो सके आप जो है इसी मौसम में जिन जिन प्लांट्स की कटिंग लगाना चाहते हैं फ्लावर के या वेजिटेबल्स के शीट्स लगाना चाहते हैं तो यहीं बेस्ट मौसम है बेस्ट क्या बेस्ट टेस्ट मौसम है तो जली करिए दोस्तों और अपने गार्डन को गर्मी के लिए तयार कीजिए तो दोस्तों मेरा ये छोटा सा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक शेर कमेंट जरूर कीजिएगा और कोई क्वेस्चन हो तो जरूर पूछेगा क्योंकि आपके क्वेस्चन ही हमें मोटिवेट करते हैं तो सो प्लीज जरूर पूछेगा थैंक यू बबाई चिडियो की आवाज देखें कितनी सुभे सुभे सुनाई पड़ती है यहाँ पर तो ये देखें भई मेरे छोटू छोटू से सब फूल निकले हैं कुछ काम अभी करने बाकी हैं तो वो भी में करने जाऊंगी और अभी मैंने कल पेस्टिसाइट बनाया था अपने घर में तो उसका रिजल्ट भी मैं आपको दिखाऊंगी कि मेरे प्लांट्स में आप कहीं रह तो नहीं गया है अगर रह गया हो तो देखते हैं चलो फिर मिलते हैं चलते चलते ओके बाई थेंक यू